सारे और मेरे वलों सत शुरीय काल जी आज मैं तो अडिनल शेयर करांगी दुद्ध वली सबजी इसली चार प्यास इन हर्या में चान ते थोड़ेक लेसन तुसी देख सकते हों कि एनने क्वांटिटी दे विछ लेया है होने इसनू तरकलों ले अद्धिक अडशी सरूंदा तेल लिया है जोदो तेल गर्म हो जावेगा ता इसने विछ एक चमच जीरा थोड़ी का हींग पाल मांगे जोदो जीरा थे हींग थोड़ी ची पुन्न चावेगी ता इसतो बाद इससे विछ कट्या होया लसन पादे मांगे ते लसन नू सिर्फ एक दूप मेंट ले ही पुन्नन है उसतो बाद इससे विछ कट्य होई प्यास ते लसन पादे मांगे तुसी इह सब जी बीना ग्राइंड करे तो भी बना सकते हूँ जिदा मैं बनाई है पर जी तुसी ग्राइंड करके बनाना चांदे हूँ तो जो दो इह बन जावेगी उस्तो बाद इसनों ग्राइंड करके फिर इसनों तरका लोना पोवेगा ते फिर उस तो बाद इस दे विच तुसी मलाई पाके ते उस तो बाद इस दे विच दूद पा सकते हो तुसी देख सकते हो कि इस दे विच फिर कट्या होया प्याज ते हरी मेर्च पा देनी है ते जिड़े प्याज नो हो चंगी तरह अपने मिक्स कर लेना है तांकि जिड़े सारे प्याज ने उस सारे ही रोस्ट हो जाना क्योंकि अपन इसनों ग्राइंड नहीं करना इस करके जिड़े भी प्याज लग दिया कि जुड़े होए है उन्हानों अपने अलाग कर लेना है ताकि जेड़ी सब्जिया हो सारी पक जावे तुसे इस दिविच मसाले अपने टेस्ट दे अकॉर्डिंग बाद चाँ काट पा सकते हूँ तुसे देख सकते हूँ कि जोदो अपने इहे मिक्स कर लिया ता इसनू तिन शार मेंटली एता ही मीडियम फ्लेम ते पुर्ण लेना है तुसे इस दे उपर टक्कन लगा के इसनू दोक मेंटली राख सकते हूँ उस नाल सबजी ज़्यादा जल्दी बन जान्दी है ते जोदो इहे पुन्या जावेगा ता इस दो बाद इस दे विच आप मिसाले अड़ करांगे जे तुसे इस्ते विच टमाटर पॉना है ता तुसे ओ भी कटके पासकते हो पर ओ टमाटर ओधों ही पॉना है जोदो एहे प्याज पुन्या जावेगा उस्तो बाद तुसे इस्ते विच टमाटर इक टमाटर कटके पासकते हो ते फिर उसनों पुननतों बाद मसाले पासकते तुस्сят देख सकते हूं कि येुसे विच अद्धी चमच्च हल्दी पाई है nggak ते इसन्हों चंगी तड़ा मिक्स कर époड़ा है तीजों, तो थोडी ची कट लाल मिर्च पाम आगी योई ते विच तिन हल्य मिर्च आंग के पादते आहान ते इसनु छंगी तरह मिक्स करना तो बाद इस दिविच एक चमच मलाई पादेनी है मलाई दी जगा ते तुसी क्रीम भी पादे हो ते तुसी देख सकते हो कि इसनु अपने चंगी तरह मिक्स कर लेना है जीडी मलाई या उस दिविच हो थोड़ा जाकी निकल जानदा है इस करके इस दिविच मलाई दी सिर्फ एक ही चमच पौणी है पर जे तो वह लू ज़ादा की वाली पसंद है तथ तुसे इस दिविच मलाई ज़्यादा पा सकते हो पर जे तुसे क्रीम पार रही हो था उससे नाल एनाखियों नहीं निकल दा तुसे देख सकते हो कि इस विछ मैं एक कपी पूरी पड़ के दोद्धी पा दिती है दुद्ध तुसे अपने कॉर्डिंग वाद जा कट पा सकते हो पर एनक दुद्ध ता जुरूर पोना है कि जड़ी सबजिया हो पूरी तरह कवर हो जावे उस्तो बाद इसनों सिर्फ दोक्मेंट लग दे हान बॉयल होनू क्योंकि जड़ दुद्ध मैं पाया इस दे विच उहो गर्म ही सी जी आपा ठंडा दुद्ध पान दे हां तरह काफी टाइम लग चांदा है और इस दो बाद इस दे विच आपा एक चमच नमक दी पामागे तुसी अपने स्वाद उन्सार नमक पा सकते हो जी तुसे ज़्यादा जोली बना आना चांदी हो तरह तुसी एक साइट ते दुद्ध गर्म करनली राख सकते हो जो तुसी तड़का लगा रहे हो तुसी देख सकते हो कि जोदो इह बॉयल हो जावेगा उस दो बाद इस देविच अद्धी चमच गर्म मसाला पा दितता है ति इसनों शंगी तरह मिक्स कर लेना है जीड़ी इह सबजी या ओहो दास मेंटा देविच बन के त्यार हो जानती है जानी कि जोदों आपा लसन प्यास से लदे हां ओधो तो लेके बन देख सिर्फ दास मेंट ही लग देहां तुसी देख सकते हो कि एह पहला नारो थोड़ी जी गाड़ी हो गई है ता इस देविच थोड़ा जया हो और दुद मिक्स कर ला मागे पर जे तुसी एहो जी भी खाना चान देऊं तक खा सकते हो एवी बहुत ही वद्या बन के त्यार होंदी है जेड़ा मैं दुद पा रही है ओहो मैं वन फोर्थ काप पाया है तुसी इस दी जगते अध्दा काप भी पा सकते हो जे तोहनू ज्यादा पतली चाहिं दिया तुसी ज्यादा दुद पा सकते हो सार्यांदा मेरी वीडियो नू देखन देले बहुत बहुत तानवाद और मेल देया आगली वीडियोच औने टाइम ले बाई